Hello students, I am Aarti and I heartily welcome you all to my channel Arti Education World. My dear students, in this video we will study your 10th class English worksheet, worksheet number 71 dated 29th of December 2020. Students, जो आज की आपकी इंग्लिश की वर्कशीट आई है वर्कशीट नंबर 71, वो आई है आपकी जो फर्स्ट फ्लाइट बुक है टेक्स्ट बुक, उसका जो चैप्टर 11 है उसका नाम है द प्रपोजल। ठीक है, प्रपोजल। और ये जो चैप्टर है आपका ये प्ले की फॉर्म में लिखा हुआ है, यानी कि एक नाटक की फॉर्म में लिखा है। ठीक है, तो और इसके प्ले राइट है यानी कि इसके राइटर वो कौन है, एंटन चेकोव। एंटन चेकोव है जो इसके राइटर है। जैसे कि आप नाम से ही समझ पा रहे होंगे, प्रपोजल यानी कि किस चीज़, किसी चीज़ का प्रस्ताव। अब वो कौन सा प्रपोजल है और कौन प्रपोजल लेके आया है और किसको प्रपोज कर रहा है वो तो हम इस स्टोरी में ही जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की स्टोरी। बेसिकली तीन करेक्टर हैं इसकी स्टोरी में। कम, तो हमें करना क्या है, complete the name of the of the characters from the play. हमें उस प्ले के करेक्टर्स के नाम को कंप्लीट करना है। तो देखिए इवान लोमोव है ना, तो यहाँ पे आप क्या भर देंगे, लोमोव, ये जो आपको खाली स्थान भर रहा है तो इवान की, इवान के आगे कर देंगे L O M O V है ना। तो इवान के बाद I V A N, Ivan Lomov is a rich bachelor, एक अमीर बैचलर है, है ना। Who wishes to marry, bachelor तो आप समझते हो ना, जिसकी शादी ना हुई हो, जो कवारा हो ना, जो अनमैरिड हो उसको बोलते हैं bachelor. Who wishes to marry, और जो जिसकी इच्छा है शादी करने की, किससे, नतालिया। तो यहाँ पे जहाँ पे एन लिखा हुआ है यहाँ पे आप क्या भर लेंगे, Natalia, N A T A L Y A. ठीक है, तो Natalia, Natalia the daughter of, Natalia और डॉटर है किसकी, वो डॉटर है चुबुकोव की। तो यहाँ पे आप जहाँ पे सी लिखा है वहाँ पे लिख लेंगे सी एच यू, दोबारा से लिख देती हूँ मैं आज, चुबुकोव, सी के ओ डब्ल्यू, ठीक है, ये C H U B U K O V है ना, चुबुकोव, इस तरीके से लिखिए। तो तीन कैरेक्टर हैं, एक तो है लोमोव, इवान लोमोव जो एक रिच बैचलर है और वो शादी करना चाहता है नतालिया के साथ। नतालिया बेटी है चुबुकोव की। Himself is a rich man, वो खुद भी एक रिच है। ठीक है, तो नतालिया भी अमीर है, लोमोव भी अमीर है। All characters quarrel over trivial issue, और एक छोटी सी बात पे तीनों के तीनों जो करेक्टर हैं आपको इस प्ले में लड़ते झगड़ते नजर आएंगे। तो चलिए पढ़ लेते हैं इसके एक्सट्रैक्ट को, फिर करेंगे इसके question answers.
तो अब क्या होता है इसमें, Natalia, hours you can go on proving it for 2 days on end, you can go and put on 15 dress jackets, but I tell you they are ours, ours, ours. I don't want anything of yours, I don't want to give anything mine, so there. अब वो नतालिया क्या है, पता हुआ क्या है, हुआ ये है कि वो जो लोमोव है वो नतालिया को प्रपोज करने आया है, है ना, वो उससे शादी करने के लिए प्रपोज करने आया है, अच्छे से कपड़े पहन के आया है, लेकिन उन्हें पता नहीं था, नतालिया को बिल्कुल भी पता नहीं था कि वो उसे प्रपोज करने आया है। तो वो बातों बातों में उनके एक ऑक्सन मिडोज है, ऑक्सन नाम जगह का नाम है, और मिडोज होते हैं चा-, चारा चर जो होते हैं ना घास के मैदान, है ना, तो चरगाह जो हैं वो हैं। तो उनके ऊपर दोनों झगड़ने लगते हैं, तुम्हारे हैं, मेरे हैं, मेरे हैं, मतलब कोई तुम्हारे तो कहता ही नहीं, सब कहते हैं वे हमारे हैं, वे हमारे हैं, और इस बात पे दोनों का झगड़ा चल रहा है। तो नतालिया बोलती है hours you can go on proving it, कि तुम्हें उसके लिए प्रूव करना पड़-, पड़ेगा, 2 दिन लग जाएंगे, तुम जा सकते हो और 15 ड्रे-, ड्रेसेस जैकेट में रख लो, बट I tell you, मैं तुम्हें बताती हूँ, they are ours, वे जो घास के मैदान हैं वे हमारे हैं, आर्स हमारे हैं, आर्स और हमारे हैं। I don't want anything of yours, और मुझे तुम्हारा कुछ नहीं चाहिए, and I don't want to give anything of mine, और मैं तुम्हारा कुछ अपना देना भी नहीं चाहती। सो देयर, समझे तुम कि मुझे तुम्हारा ना तो कुछ चाहिए और ना मैं तुम्हारा कुछ लेना चाहती। लोमोव नतालिया स्टेपनोवा, अब लोमोव वो बोलता है Natalia Stepanovna, I don't want the meadows, कि मुझे वो चारागाह नहीं चाहिए, वो जो घास के मैदान है वो मुझे नहीं चाहिए। But I am acting on principle, लेकिन मैं प्रिंसिपल की बात कर रहा हूँ, सिद्धांत की बात कर रहा हूँ। If you like I will make you a present of them, अगर तुम्हें वो ज़्यादा ही पसंद है वो चारागाह जो उसके खेत हैं, तो वो ये बोल रहा है कि तो मैं तुम्हें उसे गिफ्ट कर दूंगा। मतलब वो लोमोव कह रहा है वो मेरे हैं, मैं तुझे उसे गिफ्ट में दे सकता हूँ, लेकिन तू ये नहीं कह सकती कि वो तेरे हैं। Natalia, I can make you a present of them myself, कि मैं भी उनको गिफ्ट में दे दूंगी, तो अब उनको अगर मुझे उनको गिफ्ट में देना होगा तो मैं खुद ही ले लूँगी, क्योंकि वो तो मेरे हैं, because they are mine, क्योंकि वे मेरे हैं। Your behaviour Ivan Vasilievich is strange, कि तुम्हारा जो बिहेवियर है ना, लोमोव को बोलती है कि वो कितना विचित्र है, टू से the least, मुझे कहना पड़ेगा बहुत ख़राब है। Up to this we have always thought of you a good neighbour, मैंने हमेशा आपको समझा कि आप एक अच्छे नेबर हैं, अच्छे पड़ोसी हैं, एक फ्रेंड है, अ फ्रेंड है। Last year is we lent you our threshing machine, और लास्ट ईयर पिछले साल हमने तुम्हें अपनी थ्रेसिंग मशीन्स भी दी थी। थ्रेसिंग मशीन होती है जो फसल को काटने के लिए, थ्रेस करने के लिए काम करी लाई जाती है।
तो वो कहती है कि लास्ट ईयर हमने तुम्हें अपनी थ्रेसिंग मशीन भी दी थी, although on that account we had to put off your own threshing till November. और जबकि इसी चक्कर में जो हमारी जो थ्रेसिंग है, है ना, हमारी थ्रेसिंग मशीन नवंबर तक नहीं आई। But you behave to us as if we are gypsies, और तुम हमारे साथ ऐसे बिहेव कर रहे हो कि जैसे हम कोई जिप्सी हो, ढोंगी हो, पाखंडी हो। Giving me my own land, मेरी ज़मीन मुझे दो। इंडीड, वास्तव में, no really that's not at all neighbourly, कि ये बिल्कुल भी इस तरीके से नहीं है कि जैसे एक पड़ोसी किसी से बात करता है। In my opinion it is even impudent if you want to know, और मुझे ऐसा लगता है कि अगर तुम जानना चाहते हो तो। तो वो ये कह रही है कि ये देखो मेरी दिलेरी है फिर भी, कि इम्पोर्टेंट होता है दिलेर होना, दिल से बड़ा होना, कि मैं दिल, दिलेरी हूँ फिर भी तुमसे दिलेर हूँ कि मैं तुमसे फिर भी जानना चाहती हूँ। तो अब उनका जो झगड़ा है वो सीरियसनेस की तरफ बढ़ रहा है, दोनों झगड़ रहे हैं उन ओक्सन मिडोज के ऊपर। ये उनका केवल और केवल जो उनके ओक्सन मिडोज हैं उसके ऊपर झगड़ा है, O X E N oxen, और जो वो घास के मैदान है, मिडोज, मिडोज बोलते हैं घास के मैदान को। तो ये उनका झगड़ा चल रहा है। तो उस झगड़े के लिए बच्चों ये चैप्टर पढ़ने वाला नहीं है, ये तो परफॉर्म करने वाला है। तो मैं तो हर बार क्लास में बच्चों को परफॉर्म ही कराती हूँ, लेकिन यहाँ थोड़ी सी स्टोरी आपको बतानी पड़ रही है, वरना तो बच्चे क्लासरूम में अगर पढ़ाई होती तो बड़ा एंजॉय करते हैं इस चैप्टर को, वे प्ले करते हैं नतालिया लोमोव चुबुकोव बन के। खैर छोड़िए, चलिए कर लेते हैं वर्कशीट के क्वेश्चन आंसर्स। देखिए, how does Ivan Lomov feel about Natalia claim to the land, कि जो इवान लोमोव है किस तरीके से फील करता है जब नतालिया क्लेम करती है कि वो लैंड उसकी है, तो क्या करता है, हैप्पी हो जाता है, खुश हो जाता है, या फिर क्या हो जाता है, प्लीज हो जाता है उस क्लेम से, स्केयर डर जाता है, या एगिटेटेड। तो इसका आंसर मेरे बच्चों आप लिखेंगे वो हो जाता है उत्तेजित, है ना। तो इसका आंसर लिखेंगे आप एगिटेटेड, ठीक है। एजिटेटेड होता है जो उत्तेजित हो जाता है, एक्साइटेड हो जाता है, ना तो क्योंकि ना तो वो खुश होता है क्वाइट हैप्पी, ना वो प्लीज होता है कि हाँ बढ़िया है ये अपना बता रही है, ना वो स्केर्ड होता है, ना वो डर जाता है, वो बल्कि उत्तेजित हो जाता है और उससे क्या करने लगता है, लड़ाई करने लगता है। अब देखिए दूसरा, choose the option that list the set of statement that are not true according to the given extract. अब आपको वो स्टेटमेंट ढूंढना है जो आपके एक्सट्रैक्ट के अकॉर्डिंग सही नहीं है इन पांचों में से। The two speakers are arguing over a piece of land. जो दो स्पीकर हमने देखे, लोमोव और नतालिया, दोनों बहस कर रहे हैं एक ज़मीन के टुकड़े पे। हाँ ये तो बिल्कुल ठीक है, नोट ट्रू ढूंढना है हमने, तो ठीक है ये तो बिल्कुल ठीक है। Natalia respond politely to Lomov, ये बिल्कुल गलत है, नतालिया उससे सभ्य तरीके से नहीं बात कर रही है। Ivan Lomov agrees that Oxen Meadows belong to Natalia.
फैमिली, और इवान लोमोव ये एग्री हो जाता है कि ओक्सोन में जो मिडोज हैं, जो ओक्सोन के जो घास के मैदान हैं, वो नतालिया की फैमिली के हैं, तो ये भी बिल्कुल गलत है, ये भी ट्रू नहीं है। वो नहीं मानती, कोई सा भी नहीं मानता, ना तो इवान ना नतालिया की वो दूसरे की फैमिली, वो अपनी अपनी फैमिली का बता रहे थे। ठीक है, चलिए, the two, the two families have known each other since long, दोनों फैमिली एक दूसरे को बहुत दिनों से जानती हैं। यस, ये भी बिल्कुल सच है कि दोनों फैमिली बहुत दिनों से जानती हैं। The last year Chubukov family lent their threshing machine to Lomov. Last year Chubukov family ने अपनी थ्रेसिंग मशीन लोमोव को दी थी, तो ये भी हमने पढ़ा। नतालिया बोल रही थी कि हमने तुम्हें अपनी ना वो भी दी थी। तो इस एक्सट्रैक्ट में जो आपका सेकंड है और थर्ड है वो आपका ट्रू नहीं है, तो हम इसका बी आंसर को टिक कर देंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए अब आगे चलते हैं। आगे दिया है which of the following phrase does acting on principle not correspondent to. अब कौन सी फ्रेज है जो अपने प्रिंसिपल पे नहीं दिखा रही है, जो सिद्धांतों को नहीं दिखा रही है? तो एक्टिंग इन जस्ट मैनर, एक तरीके से बात करना, ये तो बिल्कुल दिखा रही है। डूइंग व्हाट इज राइट, वही करना जो ठीक होता है, तो यही प्रिंसिपल कहते हैं। एक्टिंग इन एथिकल मैनर, एक एथिकल मैनर में काम करना, ये भी ठीक है, लेकिन जो इसका करेक्ट ऑप्शन है वो है अगेंस्ट द रूल, है ना। प्रिंसिपल पे काम करने का मतलब होता है रूल पे काम करना, अपने कर्तव्य पे काम करना, सही काम करना। अगेंस्ट द रूल जाना तो ये तो हो जाता है नियमों को तोड़ना। तो इसका C option will be the correct answer, क्योंकि हमें वो ढूंढना था जो इस वर्ड के साथ नहीं जा रहा है। ठीक है, चलिए अब इसमें तीन क्वेश्चन दिए गए हैं। एक क्वेश्चन है आपका ट्वेंटी थर्टी वर्ड में, दूसरा है फोर्टी फिफ्टी वर्ड में, और तीसरा है हंड्रेड से हंड्रेड ट्वेंटी वर्ड में। तो चलिए कर लेते हैं तीनों क्वेश्चंस को। तो आज आपकी वर्कशीट लेंदी वर्कशीट बिल्कुल भी नहीं है, it is an easy one, short one. चलिए question number three, what makes Chubukov misunderstood the purpose of Lomov visit. Chubukov को क्या मिसअंडरस्टैंड होता है जो लोमोव की विजिट का, लोमोव के आने का कारण, जो, जो, जो लोमोव है सज धज के आया है और उनके वहाँ पे आया है, उसका क्या कारण है? तो इसका आंसर आप इस तरीके से लिखेंगे, Chubukov misunderstands that Lomov has come to borrow money. Chubukov ये समझता है कि लोमोव पैसा उधार लेने के लिए आया है। He does not reveal his purpose of coming directly. Instead, he is saying that he has come to trouble him with a request for help. वो मतलब इस तरीके से बोलता है, वो ये नहीं बताता कि मैं नतालिया को प्रपोज करना आया हूँ, आया हूँ या शादी करने आया हूँ, बल्कि वो ये कहता है कि मैं ना तुमसे एक हेल्प लेने आया हूँ, तुम्हें परेशान करने आया हूँ। मतलब वो घुमा फिरा के बातें करता है, तो इस वजह से वो उसको गलत समझ लेते हैं, वो समझते हैं कि ये पैसे उधार लेने आया हमसे। ठीक है, चलिए अब क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर पूछ रहा है, Ivan Lomov clearly feel some pressure to marry soon, what are the reasons that he mentions.
Ivan Lomov clearly feel करता है कि उसके ऊपर कुछ प्रेशर है शादी करने का। क्या रीज़न थे वो कि लोमोव को खुद लगता है कि वो जल्दी शादी करना चाहता है, क्या रीज़न दे रहा था? तो Lomov is concern about his marriage because he is already thirty five, क्योंकि वो अपनी शादी के लिए इसलिए चिंतित है क्योंकि उसकी एज जो है ऑलरेडी कितनी हो गई है, थर्टी फाइव ईयर्स हो गई है। And he is not healthy and fit enough, और वो इतना स्वस्थ भी नहीं है, एकदम फिट भी नहीं है। अपार्ट फ्रॉम that, और इससे अलग, he wants to be settled, वो चाहता है कि वो अब सेटल हो जाए। He suffers from anxiety and palpitation और स्ट्रेंज फियर, उसको उत्तेजना का और विचित्र डर का डर सा रहता है। So he decided to marry Natalia, इसलिए उसने नतालिया से शादी करने का सोचा। Because she will be a suitable wife for him who will take care of him, क्योंकि वो उसकी एक उपयुक्त पत्नी होगी जो उसकी देखभाल कर सकेगी। और बच्चों आप बोलते हो कि मैम आपने बड़े क्वेश्चन कराए हैं, तो बच्चों ये डिमांड है क्वेश्चंस की, ये आपको फोर्टी फिफ्टी वर्ड में लिखना ही है। ये देखो हमने छोटा लिखा क्योंकि ये थर्टी वर्ड में काम चल जाएगा, तो ये हमने क्वेश्चन नंबर थ्री को छोटा लिखा है, लेकिन ये चालीस से पचास शब्दों में लिखना है, तो इतना बड़ा आंसर मेरे बच्चों आपको करना ही पड़ेगा, ठीक है। Imagine that Natalia and Ivan Lomov regret the heated argument. आप ये कल्पना करिए कि नतालिया और लोमोव जो एक दूसरे से वो नफरत की जो बहस कर रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं, उसके लिए उन्हें रिग्रेट है, पछतावा हो रहा है। हैपेंड बिटवीन देम, जो उनके बीच में हुई, दे डिसाइड टू अपोलाइज, और उसने उन्होंने निश्चय कर लिया कि वो एक दूसरे से क्षमा मांगेंगे। Write friendly dialogue between them, अब उनके बीच में आपको ऐसे डायलॉग लिखने हैं जो फ्रेंडली हों, है ना, जो मित्रतापूर्वक। तो चलिए लिखते हैं। अभी तो वो लड़ रहे थे, झगड़ रहे थे, है ना, क्योंकि नतालिया और जो चुबुकोव है उसके फादर हैं, वो उनको उसको मिसअंडरस्टैंड कर लेते हैं, और लोमोव ने भी अपना पर्पज़ नहीं बताया और वो लड़ने लगते हैं एक ज़मीन के टुकड़े के ऊपर। अब देखिए हमने लिखी है फ्रेंडली कन्वर्सेशन इस तरीके से। Natalia, yes you are right, I should not behave like this. हाँ तुम ठीक कह रहे हो लोमोव, मुझे ना इस तरीके से बिहेव नहीं करना चाहिए था। अब लोमोव कहता है no I am sorry, I was very rude. अरे नहीं, मैं माफ़ी मांग लेता हूँ आपसे क्योंकि मैं ज़्यादा रूड हो रहा था। Natalia, it's okay, just tell me what is the special purpose to come here. ज़रा बताइए कि आपका स्पेशल पर्पस क्या है, किस उद्देश्य से आए थे आप, ये तो बताओ। Lomov, well I like your nature, मुझे तुम्हारी नेचर बड़ी पसंद है। योर बिहेवियर, तुम्हारा व्यवहार। I want to marry a girl like you, कि मैं तुम्हारे जैसी लड़की से शादी करना चाहता हूँ। नतालिया, ओ रियली, और वो ब्लश करती है अभी यहाँ पे। Would you really like to क्या तुम सच में मुझसे ऐसे बोलते ही है कि क्या तुम सच में तो पसंद करोगे? लोमोव कहता है ये here is a ring for you, हाँ मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ और देखो मैं तुम्हारे लिए रिंग भी लेके आया हूँ। तो बच्चों ये देखो कितना अच्छा सा, कितना सही सा उनका झगड़ा भी ख़त्म हो गया और उसने उसको नतालिया को प्रपोज भी कर दिया लोमोव ने। तो ये हो गई आज की आपका लास्ट क्वेश्चन इस वर्कशीट का। होपफुली वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल रही होगी, आपके लिए अच्छी रही होगी। तो आपको क्या करना है बच्चों, लाइक कर देना सारे बच्चे वीडियो को, and don't forget to subscribe my channel with pressing by pressing the notification bell and share with at least your 5 friends. Thank you students, and don't forget to drop a lovely comment too. Thank you.